हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं जो पेशावर और लाहौर के बीच में ये आज का पीएसएल का जो मुकाबला खेला जाने वाला है। देखो grand league point of view से कौन-कौन से खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं ये भी चीज़ें डिस्कस करेंगे, जिनका सिलेक्शन बहुत कम है और वो आपके लिए ग्रैंड लीग के ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं। ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो आपको एक प्रॉपर टीम बनाना सिखाएगा। बाकी लक अगर आपके साथ होगा तो आप ग्रैंड लीग भी जीतोगे। तो आओ स्टार्ट करते हैं। ये जो मुकाबला है वो ढाई बजे स्टार्ट होगा दोपहर के टाइम में, रावलपिंडी में ये मुकाबला खेला जाएगा। रेन चांसेस देख लो, 80% चांसेस है इस मैच में रेन होने के, तो ये थोड़ा सा दिक्कत वाला बात है, हो सकता है ये मैच होता हुआ भी ना दिखे। ये जो मुकाबला है वो जहाँ खेला जाएगा डोमेस्टिकली 18 मुकाबले खेले गए, 190 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। 18 में से 9 बार, सबसे ज़्यादा बार 190 के अबव स्कोर गया है, दो बार सिर्फ 150 के बिलो। लास्ट सीजन यहाँ पर 11 मुकाबले खेले गए थे, 213 फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, एक सौ चौरानवे सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर, 33 विकेट स्पिनर, 103 विकेट पेसर्स, यानी पेसर्स और बल्लेबाजों को काफ़ी अच्छी खासी मदद। ठीक है, ये इस पिच का नेचर है। अगर हम बात करें दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल, तो आप देख सकते हो यहाँ पर वैसे दो लेफ्ट हैंडर है, अगर लिंडे को मिला दो तो तीन, यहाँ पर आप देखोगे तो तीन लेफ्ट हैंडर है। ठीक है, यहाँ पर जो ऑफ स्पिनर है वो है सैम आयूब, यहाँ पे जो ऑफ स्पिनर है सिकंदर रजा, बाकी मैक्सिमम लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। ठीक है, ये कुछ एक मैचअप थे। लाहौर की टीम छः मैच खेली है, छः हारी है। पेशावर की टीम पाँच मैच खेली है, तीन जीती है, दो हारी है। पेशावर की टीम की बात करें तो इनकी टीम थोड़ी बैलेंस नजर आ रही है। देखो Saim Ayub, Babar Azam, Paul Walter, Luke Wood, Naveen ul Haq, Aamir, Arif Yaqoob और सलमान इरशाद, ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है। देखोगे फॉर्म तो सैम आयूब का अच्छा है और बाबर आजम मतलब अल्टीमेट फॉर्म में है। हैरिस ने कुछ खास नहीं किया है। पॉल वॉल्टर का डिसेंट फॉर्म है। रोमन पॉवेल ने जरूरत पड़ने पर अच्छा पारी खेली है। उसके बाद ल्यूक वुड ने गेंद से अच्छा किया, नवीन उल हक ने भी गेंद से अच्छा किया, आरिफ याकूब ने काफ़ी अच्छा किया है, यहाँ पे आठ विकेट निकाले तीन मैच में। सलमान इरशाद ने भी अच्छा किया। वेल बैलेंस नजर आ रही है, बस कुछ एक प्लेयर्स है जैसे आसिफ अली, हसीबुल्ला, ये लोग कुछ खास नहीं कर पाए अभी तक, इवन दो हैरिस भी। इनके जो पावर प्ले के गेंदबाज हैं वो है सैम आयूब, वैसे जनरली वो बार बार नहीं आते, कभी कभार आते हैं, अदरवाइज ल्यूक वुड और नवीन उल हक। डेथ में Salman Irshad, Luke Wood, Paul Walter, Naveen ul Haq एक एक ओवर लेके आ सकते हैं, चारों ही डेथ स्पेशलिस्ट है, स्पेशली सलमान इरशाद, पॉल वॉल्टर और नवीन उल हक। यहाँ पर देखो ल्यूक वुड, नवीन उल हक, आरिफ याकूब और सलमान इरशाद, इनको ठीक ठाक ओवर डालना चाहिए। <coughs> सॉरी, अनटिल एल की महंगे साबित ना हो जाए। और पॉल वॉल्टर और सैम आयूब ने लास्ट मैच में शेयर किया, बट उससे पहले पॉल वॉल्टर अच्छे खासे ओवर डाल रहे थे। मैंने ये मैच लाइव नहीं देखा था, अगर इनको इंजरी हो गई होगी तो मुझे प्लीज़ करेक्ट करना, और अगर इंजरी होगी तो नहीं खेलेंगे, और खेलेंगे तो देखो चांसेस रहेगा ठीक ठाक ओवर डाले, ठीक है, ऐसा नहीं है कि इनके ओवर फिर से कट जाए।
अगर खेलते हैं तो। और बाकी ये बेंच प्लेयर्स हैं, और अगर कुछ न्यूज़ मिलेगा मुझे तो मैं आपको टेलीग्राम पे कन्वे कर दूंगा, ठीक है। ये प्लेयर वाइज स्टैट्स है, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखते हुए चलना है। जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं उनको हमने येलो कलर से मेंशन कर दिया है, सैम अयूब, बाबर आजम, टॉम कहलोर, कैडमोर। इसके बाद यहाँ पे Rovman Powell, Dane Moseley, Paul Walter. Paul Walter का देखो 88 मैचेस में 88 इनिंग में 79 विकेट्स है, 142 की स्ट्राइक रेट से रन्स बनाया है। ये बॉलिंग सेक्शन है, यहाँ पे आप देख सकते हो हर एक प्लेयर का स्टैट्स, ठीक है। जिसका अच्छा स्टैट्स है उसको येलो कलर से मेंशन कर दिया। आरिफ याकूब देखो यहाँ पे 13 इनिंग में 21 विकेट है, डोमेस्टिकली लेग स्पिनर है, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, ठीक, गुच्छे में विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं। इसके अलावा अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। फटाफट जाओ, जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है इसलिए बोला जाता है। और बार बार जो भी अपडेट आएगी ना वहाँ पे टेलीग्राम से, मतलब आफ्टर टॉस, आफ्टर वीडियो जो भी है वहीं पे दी जाएगी, क्योंकि बार बार वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो बिल्कुल फ्री है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाके जुड़ जाओ। बात करते हैं लाहौर की, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है फ़खर जमान, आरवी डुसे, सिकंदर रजा, शाहीन अफरीदी, ब्रेथवेट एंड जमान खान। हारिस रऊफ इनके इंजर्ड हो चुके हैं, फ़खर जमान फॉर्म में नहीं है, अकेले सिकंदर रजा को ज़्यादा मौका दिया नहीं जा रहा, ब्रेथवेट का इन्होंने ढंग से यूज़ किया नहीं है, जियो लिंडे का ढंग से यूज़ किया नहीं है, तो कप्तानी मैं कहूँगा उतनी अच्छी नहीं हो पा रही है शाहीन अफरीदी से। और साथ ही साथ इनके पास जो प्लेयर्स हैं वो एक तो इंजर्ड हो गए और जो एक मेन प्लेयर है फ़खर जमान वो फॉर्म में नहीं है, इसके वजह से इनकी टीम का जो परफॉर्मेंस है उतना ही ख़राब रहा है। और शाहीन अफरीदी की कैप्टनसी इतनी ख़राब होती नहीं है जनरली, पता नहीं इस टूर्नामेंट में ये क्या कर रहे हैं। बाकी देखो फॉर्म, साहिबजादा फरहान ने कुछ एक मैचेज में अच्छी पारियाँ खेली हैं, आरवी डूसे गजब की फॉर्म में है, सिकंदर रजा डिसेंट फॉर्म में, इनका यूज़ भी नहीं हो रहा उस हिसाब से। एक, एक तो स्टेबल बैटिंग पोजीशन नहीं है, कभी डिमोट कभी प्रमोट। शाहीन अफरीदी ने ठीक ठाक किया, जॉर्ज लिंडे ने कुछ खास नहीं कर, कर पाए, लेकिन हाँ ठीक ठाक कर सकते हैं। ब्रेथवेट को अगर मौका मिलेगा तो बेस्ट परफॉर्मेंस देंगे। जहानादाद खान ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, इनका भी कुछ पता नहीं है, कभी प्रमोट हो जाते हैं कभी डिमोट हो जाते हैं। फयाज बॉलिंग का कुछ पता नहीं है, जमान खान का डिसेंट परफॉर्मेंस है। इनकी टीम से जो पावर प्ले के गेंदबाज शाहीन अफरीदी, जमान खान, डेथ में शाहीन अफरीदी, जमान खान, कभी कभी जहानादाद खान आ जाते हैं लेकिन हर बार नहीं आते, ये दोनों के ज़्यादा चांसेस हैं। ज़रूरत पड़ेगी तो ब्रेथवेट भी डेथ में गेंदबाजी करते हैं, इनसे कराया जाएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा, बट वो शाहीन अफरीदी की बात है। देखो शाहीन अफरीदी और जमान खान यही एक दो ऐसे बॉलर है इनकी टीम के जो अच्छे खासे ओवर डालने के चांसेस रखेंगे। जो बचे हुए बारह ओवर है ये मिल के ये पांच गेंदबाज जो दिख रहे हैं ये शेयर करेंगे। अब इसमें से देखो अभी तक ब्रेथवेट को ये लोग ठीक ठाक ओवर दे, दे रहे हैं, सिकंदर रजा शेयर करते हैं, लिंडे शेयर कर रहे हैं, फयाज भी शेयर कर रहे हैं, ठीक है। और जहानादाद खान और ब्रेथवेट यानी इन दोनों के बाद इन दोनों के चांसेस है जो ठीक ठाक ओवर डालेंगे, बाकी श्योर नहीं है, हो सकता है इनका भी ओवर कट जाए। बाकी ये बेंच प्लेयर्स है, और ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं उनको येलो कलर से मेंशन किया है। कामरान गुलाम यहाँ पे देखो 127 का स्ट्राइक रेट है, 28 का एवरेज है, 32 विकेट है। डोमेस्टिकली अच्छा करते हैं बट यहाँ पर इनको बॉलिंग मिलने के चांसेस थोड़े कम है, already lots of bowling option है। यहाँ पे सिकंदर रजा, डेविड वीजा तो चलो खेल नहीं रहे, डैन लॉरेंस भी नहीं खेल रहे। यहाँ पे शाहीन अफरीदी, हारिस रऊफ, जमान खान, जहानादाद खान, इनका स्टैट्स अच्छा है। तो अगर आप ये देखोगे किसका स्टैट्स अच्छा है तो एक नज़र में समझ में आ जाएगा, क्योंकि ईजी उनको मैंने येलो कलर से मेंशन कर दिया है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप ओवरऑल देखोगे मुकाबला तो दोनों टीमों के बीच में 19 टाइम्स हुआ है, जिसमें से 11 बार पेशावर ने और लाहौर ने 8 बार जीता है, ठीक है। अब इसमें से अगर हम लास्ट चार मुकाबले देखें कि लास्ट चार मुकाबलों में किन प्लेयर्स का परफॉर्मेंस निकल के आया, तो यहाँ पे लाहौर ने जीता था, हैरिस के पिचासी, बाबर आजम के बयालीस, जमाल और रिसाद के एक एक विकेट। मिर्जा बेग चलो खेल नहीं रहे, सिकंदर रजा के तेईस रन, अफरीदी बारह रन एक विकेट, शफीक के दस रन, जमान खान के दो विकेट। यहाँ पर पेशावर जीती थी, सॉरी यहाँ पे लिखना भूल गया मैं। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सईम अयूब के अड़सठ, बाबर आजम के पचास, कैडमोर के छत्तीस, हसीबुल्ला खान बारह, उसके बाद अरशद इकबाल खेल नहीं रहे, जमाल के पाँच रन प्लस एक विकेट। यहाँ पे शाहीन अफरीदी बावन रन प्लस चार विकेट, सिकंदर रजा बीस रन, उसके बाद जमान खान दो विकेट एंड हारिस रऊफ भी दो विकेट, ठीक है। यहाँ पर आओ तो यहाँ पर आपको देखने मिलेगा कि जमान छियानवे, शफीक पचहत्तर, उसके बाद यहाँ पर अफरीदी पाँच विकेट है, जमान खान के दो विकेट है, कैडमोर है, सईम अयूब है, पॉवेल है। पॉवेल का भी एक यहाँ पे परफॉर्मेंस था। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अरशद इकबाल के दो विकेट, उसके बाद शाहीन अफरीदी का फिर से नाम आएगा, गुलाम पच्चीस रन और डेविड विजय एक विकेट एंड हारिस रऊफ एक विकेट, ये दोनों चलो खेल नहीं रहे। तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा शाहीन अफरीदी का नाम बार बार आपको दिखेगा, ठीक है। अच्छा परफॉर्मेंस किया, यहाँ पे भी चार विकेट, यहाँ पे चार विकेट, यहाँ पे पाँच विकेट। यहाँ पर आप देखोगे शाहीन अफरीदी उनतीस रन प्लस एक विकेट, रन भी बनाए और विकेट भी निकाला है। अगर आप ओवरऑल देखोगे जितने भी ओवरऑल मुकाबले हुए उसमें किसका कैसा परफॉर्मेंस है, पेशावर की तरफ से सईम अयूब चौवन के एवरेज है, 216 रन बनाए चार मैच में, बाबर आजम सैंतीस का एवरेज है, पॉवेल पच्चीस का एवरेज है। यहाँ पर आओ लाहौर की तरफ से तो फ़खर जमान का रिकॉर्ड काफ़ी ख़राब है, शफीक का ठीक है लेकिन खेल नहीं रहे, अफरीदी ने छत्तीस के एवरेज से रन बनाए, मिर्जा बेग खेल नहीं रहे, गुलाम का अट्ठाईस का एवरेज है अगेंस्ट पेशावर, बाकी सबका एवरेज सा रिकॉर्ड है। बॉलिंग से बात करें तो अरशद इकबाल चलो खेल नहीं रहे, बाकी सबका डिसेंट रिकॉर्ड है। यहाँ पर अफरीदी चौदह इनिंग में उनतीस विकेट अगेंस्ट पेशावर, ये अकेले पेशावर में काफ़ी अच्छा बैटिंग और बॉलिंग से रिकॉर्ड रखते हैं पेशावर के अगेंस्ट। जमान खान छः इनिंग में नौ विकेट है। इसके अलावा <clears throat> यहाँ पर आओ, ये वेन्यू स्टेट्स है, यानी जब इस ग्राउंड पे मुकाबला होता है तो किसका कैसा रिकॉर्ड है। बाबर आजम, सईम अयूब, इनका हेड टू हेड में भी अच्छा था, वेन्यू पे भी अच्छा है। कैडमोर तो खेल नहीं रहे, हैरिस इकतीस का एवरेज है इस ग्राउंड पे, पॉवेल अट्ठाईस का एवरेज है। यहाँ पे फ़खर जमान का रिकॉर्ड अच्छा है, उनचास का एवरेज है। बाकी अफरीदी ने एक मैच में बावन किए, बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। गुलाम ने एक मैच खेला, इकतालीस किए, इनका हेड टू हेड भी अच्छा था।
यहाँ पर आओ तो आमिर जमाल रिकॉर्ड अच्छा रखते हैं इस ग्राउंड पर, लेकिन खेल नहीं रहे, बाकी सबका डिसेंट रिकॉर्ड है। यहाँ पे Afridi head to head venue पे भी अच्छा है, जमान खान का भी अच्छा है, दो इनिंग में चार विकेट है, ठीक है। थोड़ा प्लेयर बैटल देखते हैं तो सईम अयूब का अफरीदी ने तीस गेंदों में दो बार आउट किया, लेकिन उन्होंने चौवालीस रन भी बनाए। बाबर आजम को तीन बार आउट किया अफरीदी ने, लेकिन तिहत्तर गेंदों में सत्तानवे रन भी बनाए। हैरिस को अफरीदी ने दो बार आउट किया और हैरिस स्ट्रगल भी करते हुए दिखेंगे इनके सामने। बाकी आसिफ अली अफरीदी ने तीन बार, जमान खान ने दो बार आउट किया, ठीक है। यहाँ पर आओ तो ये सब तो एक एक बार आउट हुए हैं, फ़खर जमान को ज़्यादा किसी ने आउट नहीं किया है। यहाँ पर भी ये सब एक एक बार आउट हुए तो उतना कुछ खास देखने मिलेगा नहीं। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। कीपिंग सेक्शन से साहिबजादा फरहान ही एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे, विकेट कीपिंग भी है प्लस अच्छी फॉर्म भी है। हालांकि स्टार्ट ऑफ the tournament में ज़्यादा अच्छा फॉर्म था, लेकिन टैलेंटेड खिलाड़ी है, कर सकते हैं। देखो हैरिस उतनी अच्छी फॉर्म नहीं है, विकेट कीपिंग करेंगे, वन डाउन खेलेंगे और शाहीन अफरीदी के अगेंस्ट थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, लेकिन एक जो हेड टू हेड हुआ था उसमें इन्होंने अच्छी पारी खेली थी। तो हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी है, कोई भरोसा नहीं रहता है। आप ग्रैंड लीग में मिनी जील में ट्राई कर सकते हो। सेम हसीबुल्ला, वैसे ज़्यादा मैचेस खेले नहीं है तो मैं ज़्यादा इनके ऊपर बोलूँगा नहीं, लेकिन हाँ टैलेंटेड खिलाड़ी हैं, ठीक है, अच्छी हिटिंग कर लेते हैं अगर टिके रहे तो। तो मिनी जीएल वगैरह एक आध टीम में ट्राई कर सकते हो। अगर साहिबजादा फरहान फ्लॉप हुए, हसीबुल्ला चल गए ना, तो अच्छे खासे चांसेस रहेंगे आपकी ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक लाने के। अब देखो ये मैच में अस्सी परसेंट चांसेस है कि बारिश आ जाए, तो आप लोग कोशिश ये करो कि अगर देखो बारिश पहले से आ रही हो और मैच मान लो शॉर्ट हो रहा है, तो ऐसा कर सकते हो, अगर पिच पे मॉइस्चर है तो हो सकता है वहाँ रन बनाना थोड़ा मुश्किल हो, तो आप बॉलर्स के ऊपर रिस्क ले सकते हो और कम से कम बैट्समैन लेके, या ले भी रहे हो तो टॉप ऑर्डर के बैटर लो जो अच्छे हिटर है, या फिर मिडल ऑर्डर में ऐसे बल्लेबाज लो जो हिटिंग के लिए प्रमोट होने के चांसेस रखते हैं, ठीक है। तो आप उस तरीके से अच्छी टीम बना सकते हो, लेकिन वो काफ़ी रिस्की हो जाता है। अ, देखो आरवी डूसे गजब की फॉर्म में मस्ट पिक रहेंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर पूरा मैच होगा तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, शॉर्ट गेम होगा तो वाइस कैप्टन कर सकते हो, इससे ज़्यादा मैं नहीं कहूँगा, लेकिन एज अ प्लेयर लेके जाओ ज़्यादा अच्छा रहेगा। Babar Azam must pick, consistent scorer रहेंगे। फ़खर जमान फॉर्म अच्छा नहीं है, लेकिन ऐसी देखो अगर पूरा मैच होता ये विकेट बल्ले के लिए, बल्लेबाज के लिए काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर इनका रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन फॉर्म अच्छा ना होने के कारण मैंने इनको छोड़ दिया और इस टीम के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड अच्छा नहीं है इनका, पेशावर की टीम के अगेंस्ट, तो मैंने इजीली छोड़ दिया। लेकिन देखो अगर बारिश के चलते मॉइस्चर रहा पिच पे और जैसे हिटर्स को प्रमोट कर रहे हैं तो फिर ये हो सकता है कुछ एक गेंद में अच्छे रन बना के चले जाए, लेकिन वो तब की बात है। सईम अयूब बल्लेबाज से अच्छी हिटिंग कर रहे हैं, प्लस फॉर्म भी है और तगड़े हिटर है। इनका प्रमोशन भी, अ, इनका जो अभी सिलेक्शन हुआ था पाकिस्तान टीम में इसी वजह से हुआ था, प्लस इनका बॉलिंग बैकअप भी रहेगा, that's why he is important. नीचे जाओ आसिफ अली, कामरान गुलाम उतने अच्छे ऑप्शन नहीं है, लेकिन कामरान गुलाम ने देखो वन डाउन आते हैं या टू डाउन भी आते हैं, इनका रिकॉर्ड्स अच्छा है, लेकिन बॉलिंग के अभी चांसेस कम है तो मैंने छोड़ दिया। लेकिन हाँ अगर हिटर्स को प्रमोट किया जाएगा ना तो इनका डिमोशन हो सकता है, क्योंकि ये पहली गेंद से हिट नहीं लगाते, ये थोड़ा सा रुक के फिर पारी को एक्सेलरेट करते हैं। सिकंदर रजा, देखो अगर बारिश के चलते गेम छोटा हो रहा है तो आप इनको छोड़ने का रिस्क ले सकते हो, क्योंकि हो सकता है बॉलिंग भी ना मिले। वैसे भी अभी बॉलिंग कट रही है, दो तीन ओवर ही मिल रहा है, ज़्यादा नहीं मिल रहा है। बल्लेबाजी में कभी भी डिमोशन हो जाता है हिटर्स को प्रमोट करने के लिए, इवन जहानादाद खान इनके ऊपर प्रमोट हो जाते हैं, तो वो एक दिक्कत है अभी के लिए। अगर पूरा गेम होता है तो लेके जाओ। पवेल अगर देखो छोटा गेम होता है तो इनको प्रमोट किया जा सकता है, तो आप मिडल ऑर्डर अगर टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज फ्लॉप होते हुए देख रहे हो तो इनको लेके जा सकते हो उस समय, ठीक है। Carlos Brathwaite must have pick रहेंगे। देखो चाहे कैसा भी गेम हो, अगर इनको पूरा मौका मिले तो ये परफॉर्मेंस करते हैं। पता नहीं शाहीन अफरीदी क्या कर रहे थे, हाँ लास्ट दो मैचेस से ठीक ठाक इनको बल गेंदबाजी दी है, तो डेथ में गेंदबाजी और दे दो ये बात मान के, तो देखो ये आपके लिए काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करके देंगे, काफ़ी एक्सपीरियंस है। डेविड वीजा तो चलो खेल नहीं रहा, पॉल वॉल्टर के ओवर कट गए थे, अभी के लिए मैं श्योर नहीं हूँ कि ये खेलेंगे भी कि नहीं। अगर खेलते तो ठीक ठाक पिक रहेंगे, और अगर शॉर्ट गेम होता है छोड़ने का रिस्क ले सकते हो, लेकिन हाँ ये विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, भले ही इनके नंबर्स उतने अच्छे नहीं है, बट इनके आप बॉलिंग देखोगे, आपने बीबीएल में लाइव देखा होगा, लगातार लाइन लेंथ एक ही कंट्रोल, मतलब इनका जो एक लाइन लेंथ पे गेंदबाजी करने का कंट्रोल काफ़ी बेटर है, और वो चीज़ें ऐसे बॉलर्स को अच्छा खासा विकेट दिलाती है गुच्छे में, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। जहानादाद खान को ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, अगर गेम छोटा होता है तो भी ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अ, इसके बाद शाहीन अफरीदी मस्ट पिक रहेंगे, इवन दो कैप्टनसी के भी अच्छे मटेरियल, वाइस कैप्टनसी के भी अच्छे मटेरियल। रीजन बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्म कर सकते हैं और नंबर्स भी काफ़ी अच्छे हैं। पिछले कुछ हेड टू हेड में लगातार विकेट्स निकाले और लगातार बल्ले से भी परफॉर्मेंस किया। ल्यूक वुड मस्ट पिक रहेंगे, चाहे कोई भी नहीं होगा, अगर मॉइस्चर रहेगा पिच पे तो इनको गेंद से अच्छी खासी मदद मिलेगी और सामने वाले बैट्समैन को फिर ये परेशान कर सकते हैं। मस्ट पिक रहेंगे मेरे अकॉर्डिंग, डेथ में भी आ सकते हैं। उसके बाद आरिफ याकूब को लिया है, देखो ये विकेट निकालते हैं तो गुच्छे में निकालते हैं, अदरवाइज विकेट ले जाते हैं, तो ऐसे बॉलर हैं। अब अभी तक देखो इन्होंने तीन मैच खेला है, आई थिंक एक मैच में चार विकेट, एक मैच में तीन विकेट या फिर पाँच निकाले, तो इंपॉर्टेंट पिक हो जाते हैं। डोमेस्टिकली इनका रिकॉर्ड भी काफ़ी बेटर है और पूरा मैच होता तो सेकंड इनिंग की गेंदबाजी में ये मस्ट पिक होते हैं। नवीन उल हक, जमान खान, अगर दोनों में से किसी की भी टीम गेंदबाजी पहले करे तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अब देखो मैंने इसलिए इन दोनों को छोड़ा हुआ है फिलहाल के लिए कि अगर जमान खान की टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो आप इनको लेके जा सकते हो आ, सलमान निषाद की जगह पे, लेकिन मैंने छोड़ दिया है क्योंकि पेशावर की टीम मुझे ज़्यादा डोमिनेट करते हुए दिख रही है इसलिए। हालांकि नवीन उल हक इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, आ, लेकिन ऐसे विकेट पे ना जब इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करे तो ही ज़्यादा अच्छे ऑप्शन रहेंगे। सेकंड इनिंग में पिच से इनको कोई मदद नहीं मिलेगा क्योंकि ऐसे ये स्लोअर टाइप के गेंदबाज है, थोड़ा सा स्लोअर वंस कटर्स का प्रयोग ज़्यादा करते हैं और उस पर विकेट लेने के लिए ये ज़्यादा रिलाय होते हैं। लेकिन ऐसे टाइप के विकेट पे जो सपाट रहता है इनको ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलता। हाँ इनकी टीम डोमिनेट कर रही है, फॉर्म अच्छा है, फर्स्ट इनिंग में डेथ में आ सकते तब उस समय इनको विकेट मिल सकता है, ये ध्यान रखें। सलमान इरशाद को लिया है, भले ही इनका सिलेक्शन कम है लेकिन ये आपके लिए एक विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है जो डेथ में आ सकते हैं। जॉर्ज लिंडे वैसे left hand left arm orthodox है लेकिन सामने लेफ्ट हैंडर भी है, मैंने छोड़ दिया है, गेंदबाजी से पूरा ओवर मिल नहीं रहा, बल्लेबाजी काफ़ी नीचे आएगी। टैलेंटेड खिलाड़ी, टीम इनका ढंग से यूज़ नहीं कर रही है, अगर इनको पावर प्ले में गेंदबाजी दी जाए, पावर प्ले में विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं और साथ ही साथ चार ओवर पूरा मिलना चाहिए तब।
बट अभी इनके पास लॉट्स ऑफ गुड ऑप्शन है तो इन्होंने इनको ज़्यादा गेंदबाजी दी नहीं है, तो एक डिसेंट ऑप्शन होता है। नीचे और कोई खिलाड़ी जो है नहीं जो कि खेलेगा। के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से, जहाँ पे कप्तानी मैंने बाबर आजम, वाइस कप्तानी मैंने अफरीदी को दिया है। अब देखो जैसे मैंने आपको बोला यदि कम ओवर का मैच होता है तो आपको पता है कि आपको टॉप ऑर्डर के बैटर्स लेने, फ़खर ज़मान ये सब आपकी टीम में आने चाहिए, और कैप्टन वाइस कैप्टन तब आप बैटर्स को कर सकते हो, या फिर शाहीन अफरीदी बेस्ट ऑप्शन है क्योंकि बॉलिंग भी ठीक ठाक करेंगे, क्रूशल, क्रूशल ओवर डालेंगे, विकेट निकालने के चांसेस भी रहेंगे, रन्स भी बनाते हैं इस टीम के अगेंस्ट। फर्स्ट गेंदबाजी में आप इनको कैप्टन, कैप्टन भी कर सकते हो। इसके अलावा ये तीन स्मॉल लीग में मेरे, और दूसरे को मिला लो फॉर्म को देखते हुए, तो ये चार स्मॉल लीग में मेरे लिए best captain vice captain option रहने वाले। ग्रैंड लीग में आप Sikandar Raza, Carlos Brathwaite, Paul Walter and Sahibzada Farhan wicket keeping करेंगे तो स्पेशल, ठीक है। तो ये चार ग्रैंड लीग के लिए आपके अच्छे ऑप्शन हो जाएंगे। अब देखो ग्रैंड लीग में आपको कैप्टन वाइस कैप्टन तो पता चल गया, ट्रम्प पिक्स कौन रहेंगे, हसीबुल्लाह, फ़खर ज़मान, ब्रेथवेट, जहानादाद खान, जमान खान, जियोर्ज लिंडे। इनके ऊपर आप अपनी टीम में as captaincy vice sorry as player rotate करो, प्लस इनके ऊपर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी रोटेट करो। एक दो प्लेयर मैं आपको और बता चुका हूँ, उनको भी रोटेट करना है। फिर आप ना अगर आपका लक अच्छा रहेगा तो आप डेफिनेटली ग्रैंड लीग में भी रैंक अच्छी लेके आ पाओगे, क्योंकि ये जो टीम है ये तो तीन चार मेंबर वाली है, ग्यारह मेंबर वाली है, आप इसे ग्रैंड लीग में मत लगाना। बाकी होप करता हूँ कि इस टीम में कैसे चेंजेस करना है वो आप समझ पाए होंगे। फाइनल अपडेट के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में मिल जाएगा। होप करता हूँ आपने इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा होगा। अगर आपने सीखा तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।